तो गैरसैंण में आज विधानसभा सत्र का दूसरा दिन है। कांग्रेस विधायक आज हाथों में गन्ना थामकर विधानसभा पहुँचे और विधानसभा परिसर के बाहर प्रदर्शन किया और गन्ने का समर्थन मूल्य बढ़ाने की मांग की। प्रदर्शन कर रहे विपक्ष के विधायकों से Network10 संवाददाता ने बातचीत की। वहीं विपक्ष के प्रदर्शन पर गन्ना मंत्री सौरभ बहुगुणा ने भी अपनी प्रतिक्रिया जाहिर की है।
गन्ना के समर्थन मूल्य को बढ़ाने की मांग को लेकर कांग्रेस के विधायक जो हैं सदन के बाहर गन्ने लेकर जो है वो प्रदर्शन कर रहे हैं। उनका कहना है कि गन्ने का जो समर्थन मूल्य है आ, वो बढ़ना चाहिए, उसको लेकर जो है ये प्रदर्शन सदन के, के बाहर जो है वो किया जा रहा है। फुरकान जी, ये बताइए जो क्या लगातार सरकार कह रही है कि जो भुगतान है वो हो रहा है गन्ने, लेकिन उसके बावजूद भी सदन के बाहर आज जो है गन्ना लेकर जो है
इकबालपुर जो इकबालपुर शुगर मिल है उसमें 2017, 18, 19 का 125 करोड़ रुपया गन्ने का बकाया है और अन्य जो मिल है उनका उनके ऊपर भी किसानों का बकाया है। एक तो सरकार कहती है कि हम किसानों की आय दुगनी करेंगे, क्या कई वर्ष से एक रुपया भी गन्ने का रेट नहीं नहीं बढ़ाया गया? क्या किसानों के साथ भेदभाव नहीं किया जा रहा? क्योंकि किसान वो चीज़ है जो फसल उगाता है और हमारे बच्चों का पेट पोषण करता है और उसके बावजूद भी कोई गन्ने का रेट नहीं बढ़ाया गया। हमारी मांग है कम से कम सात सौ रुपये कुंटल गन्ने का रेट होना चाहिए और जो गन्ने का भुगतान बकाया है वो तत्काल सरकार मिल मालिकों से दिलाए, जिससे गरीबों को फायदा हो सके। आज बहुत से बहुत से किसानों के जो ट्यूबवेल के कनेक्शन है वो काटे जा रहे हैं, क्योंकि जब उनका भुगतान नहीं हो रहा तो वो कहाँ से भुगतान करेंगे? उनके कनेक्शन काटे जा रहे हैं बिजली के बकाया के। इसलिए सरकार हमारे साथ, किसान भाइयों के साथ भेदभाव कर रही है। हमारी मांग है कि सरकार तत्काल गन्ने का भुगतान करे और गन्ने का रेट भी बढ़ाए।
मैम, जिस प्रकार से कैबिनेट मंत्री का कहना है कि इस बार जो बजट आएगा उसमें जो है गन्ना किसान जो है वो खुश रहेंगे, तमाम जो बजट इस बार आएगा।
देखिए, निश्चित रूप से गन्ना किसान बदहाल हैं। आज भी जिस तरह से गन्ना किसानों के लगातार ट्यूबवेल के कनेक्शन काटे जा रहे हैं, जबकि उत्तर प्रदेश हमारा लगता हुआ प्रदेश है, वहाँ पर गन्ना किसानों को, सभी किसान भाइयों को, बीपीएल परिवारों को मुफ्त बिजली दे रहा है। उसी तर्ज पर Uttarakhand में भी किसान भाइयों को मुफ्त बिजली मिलनी चाहिए। और अभी मार्च का महीना शुरू ही हुआ है और मार्च जब से शुरू हुआ है तब से किसान भाइयों के लगातार कनेक्शन काटे जा रहे हैं। समर्थन मूल्य नहीं बढ़ाया गया, जबकि समर्थन मूल्य की बात कही है कि सात सौ रुपये समर्थन मूल्य होना चाहिए, जबकि दैनिक आवश्यकताओं की पूर्ति वाली वस्तुएं, चाहे हमारा गैस सिलेंडर है, चाहे डीजल पेट्रोल हो, चाहे सरसों का तेल, खाने का सामान है, सबकी कीमतें लगातार सरकार बढ़ा रही है, जिससे गरीब जनता पर अत्यधिक बोझ महँगाई का पड़ रहा है। जबकि किसान भाई जो धरती का सीना चीर करके अपने फसल उगाता है और अपने लिए दिन रात मेहनत करता है सबके लिए, जबकि कोरोना काल में भी अगर प्रदेश को, देश को बचाया तो किसान भाइयों ने बचाया, तो निश्चित रूप से गन्ने का समर्थन मूल्य बढ़ाया जाना चाहिए और गन्ना किसानों का बकाया भुगतान शीघ्र अतिशीघ्र करना चाहिए।
मैम, haridwar ग्रामीण की क्या स्थिति है गन्ना किसानों की? आप भी जो है जिस प्रकार से प्रदर्शन में शामिल हुए हैं।
किसान लगातार मेहनत करता है, लेकिन जब उसको कुछ देने की बारी आती है अन्नदाता को तो हमेशा पीछे हट जाया जाता है। राज्य सरकार का यही रवैया है भाजपा का, चाहे राज्य सरकार की बात करें या मंत्री जी की बात करें, सिर्फ कोरी बातें करने के अलावा कुछ नहीं दिया है। पिछले छह साल से किसानों को उनका अधिकार नहीं दिया जा रहा। समर्थन मूल्य जो है, देखिए पराई पिराई सत्र नवंबर से शुरू होता है, कई जगह सितंबर अक्टूबर से गन्ना तोल शुरू हो जाती है, लेकिन उसके बावजूद भी इन्होंने सत्र शुरू होने वाला था तो चोरी छुपे जो है समर्थन मूल्य घोषित कर दिया और उसको भी बढ़ाया नहीं। तो हमारी मांग यह है कि गन्ने का समर्थन मूल्य बढ़ना चाहिए और अन्नदाता का सम्मान होना चाहिए। आज अन्नदाता बहुत परेशान है, उनको उसको बकाया नहीं दिया जा रहा, जो कि बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। और किसान की अगर नहीं सुन रहे तो फिर किसकी सुनेंगे?
तो आप साफ तौर पर देख सकते हैं कि सदन के बाहर आज कांग्रेस के जो विधायक हैं गन्ना के समर्थन मूल्य को बढ़ाने की मांग जो है वो कर रहा है। उन्होंने सरकार से मांग की है कि जो भी गन्ना किसानों का समर्थन मूल्य है उसको जल्द से जल्द जो है वो दिया जाए। अपने सहयोगी नयन पिमोली के साथ भूपेंद्र सिंह राणा, Network10, भराड़ीसैंण।
देखिए, पिछली सदन में ये प्रश्न उठा था, मैंने कहा था जो परामर्श समिति है उसका जो भी हमको जो भी हमको रिपोर्ट आएगी उसको सरकार एक्शन लेगी। परामर्श समिति ने बहुत स्पष्ट जो हमको अपना परामर्श दिया है वो यही है कि गन्ना मूल्य नहीं बढ़ना चाहिए, तो हमने उसको माना है। और सिर्फ हमारी नहीं, अलग अगल के बगल की अगर आप स्टेट उठाएं तो उन्होंने भी इस बार गन्ना मूल्य नहीं बढ़ाया है। हमारे गन्ना किसानों को सुविधाएं देना हमारा फर्ज है। हमने इस बार पूर्ण रूप से गन्ना किसानों को सुविधाएं दी हैं, चाहे वो पेमेंट हो, चाहे वो मिलों की व्यवस्थाएं ठीक करना हो, चाहे वो गन्ना किसानों को मिलों के अंदर संसाधन प्रोवाइड करने की बात हो, हमने सब पे दिया। और मुझे उम्मीद है कि गन्ना किसान खुश है। राजनीति कर रहे हैं, गन्ना किसानों के कंधों पे अपनी तलवार रखे चला रहे हैं, लेकिन इस, इस, इस वर्ष गन्ना किसान सरकार से बहुत खुश है।